Hello everyone, I hope all are feeling well. जो भी जाओगे बढ़िया होंगे। और इस वीडियो में हम लोग class twelfth pinch of snuff का हम लोग हिंदी सारांश देखेंगे। A pinch of snuff Manohar Mangalvankar द्वारा लिखा गया है। उनका जन्म 1913 में भारत बॉम्बे में हुआ था। वो प्रसिद्ध उपन्यासकार और लघु कथाकार हैं। वो एक महान लेखक थे। यह कहानी बुद्धि और रोमांच से भरपूर है। आपको विज्ञापन हम कहानी में लेखक नानू काका की बुद्धि को दर्शाता है। एक दिन नानू काका दो या तीन दिनों के लिए दिल्ली के एक <clears throat> कल्याण मंत्री से मिलने के लिए लेखक के घर आते। नानू काका एम मनोहर मालगांवकर के मामा हैं। वो बहुत बुद्धिमान और बुद्धिमान व्यक्ति हैं। वो अक्सर चुटकी भर नसवार लेता है। नानू काका और लेखक कल्याण मंत्री से मिलने की कोशिश करते हैं, लेकिन वे नहीं मिल पाते। एक दिन उनकी मुलाकात सोहनलाल आर अतिराम से होती है, जो रतिराम का बेटा है। उन्होंने एक धोबी और सीखो ऑटो डीलर्स के मैनेजर को फंसाकर एक शानदार कार ले ली। नानू काका एक हज़ार रुपये का चेक देता है, लेकिन धोबी को केवल दो रुपये का नोट देता है। आगंतुक पुस्तिका में वो खुद को सुटकट्टा नाम के न्यूयॉर्क के महाराजा का वंशानुगत ज्योतिष पंडित लिखता है। अंत में कल्याण मंत्री खुद उससे मिलने के लिए नानू काका आते हैं। लेखक को समझ में नहीं आया कि क्यों नानू काका मंत्री से मिलना चाहते थे। Pinch of snuff Manohar Malgaonkar के द्वारा लिखा गया है। इनका जन्म 1913 ईस्वी को भारत यानी कि बम्बई में हुआ था। वो एक जाने माने उपन्यासकार और कहानीकारक है। यह कहानी बुद्धि और जोखिम से भरी है। इस कहानी में लेखक ने नानू काका की बुद्धि को दर्शाया है। एक दिन नानू काका लेखक के द्वारा दिल्ली में दो या तीन दिनों के लिए लोक कल्याण मंत्री से मिलने आते हैं। नानू काका मनमोहक के माँ है। वो एक बुद्धिमान और तेज व्यक्ति हैं। वे बार बार एक चुटकी कहानी लेते हैं। नानू काका और लेखक मंत्री कल्याण से मुलाकात की कोशिश की जा रही है, लेकिन लोग वो मिल नहीं पाते। एक दिन से वे अचानक सोनीलाल रतिराम, जो रतिराम के बेटे से मिलते हैं। रतिराम उन लोगों को अपने ऑफिस में बुलाता है। वे लोग सिक्का ऑटो डीलर्स के मैनेजर और धोबी को फंसाकर वहाँ से एक शानदार कार लेकर नानू काका एक हज़ार रुपये का चेक साइन करते हैं और धोबी को सिर्फ दो रुपये देते हैं। रतिराम की मदद से वे लोग कल्याण मंत्री के कार्यालय के अतिथि पुस्तक में स्वयं को सुतकत्ता कहते हैं, जिसका नाम तीर्थकर के महाराज के पैक त्रिक पंडित है। अंततः कल्याण मंत्री स्वयं नानू काका के पास अपने मुलाकात होती है। इसके बाद वो चले जाते हैं। लेखक को समझ में नहीं आया नानू काका उस मंत्री से क्यों मिलना चाहते थे। आशा कि ये था हम लोग का हिंदी सारांश ए पिंच ऑफ स्नॉफ का। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएंगे और ऐसे ही वीडियो को पाने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।